अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Brijkanya को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएँ।
दोस्तों, अगर आपके सभी महत्वपूर्ण काम रुके हुए हैं या बार बार घर के सदस्यों के बीच लड़ाई झगड़े होते रहते हैं तो घर से जुड़ी इन छह आसान बातों को विशेष रूप से ध्यान रखें। बीम के नीचे पलंग ना रखें। बीम के नीचे पलंग रखना वास्तु के अनुसार बिल्कुल गलत माना जाता है। ऐसा करने से मनुष्य थका थका और तनावग्रस्त रहने लगता है। साथ ही बीम के नीचे रखे पलंग पर सोने वाले व्यक्ति को अपने कामों में कई तरह की रुकावटें और परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इससे छुटकारा पाने के लिए पलंग को बीम के नीचे से हटा दें। अलमारियाँ खुली ना रखें। खुली अलमारी घर में नेगेटिव एनर्जी पैदा करती है, जिसके कारण बीमारियों और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए खास तौर पर ध्यान रखें कि काम ना होने पर घर की कोई भी अलमारी खुली ना रखें। बेडरूम में आईना ना रखें। बेडरूम में पलंग के सामने ड्रेसिंग टेबल या आईना नहीं रखना चाहिए। इससे पति पत्नी में तनाव पैदा होता है और परिवार की आर्थिक स्थिति पर बुरा असर पड़ता है। इससे बचने के लिए बेडरूम में कांच को इस तरह रखें कि उसमें पलंग ना दिखाई दे, या फिर अगर पलंग दिखाई दे रहा है और स्पेस नहीं होने के कारण, यानी कि जगह ना होने के कारण अगर आपको शीशा इस तरह से रखना पड़ रहा है कि उसमें पलंग दिखाई देता है, तो ऐसे में जब आप आईने को इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो उसे ढक कर रखें। तिजोरी को कभी भी खाली नहीं रखना चाहिए। कई लोग घर या दुकान में तिजोरी रखते हैं। ऐसे में इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि तिजोरी कभी भी खाली नहीं रखनी चाहिए। ऐसा होने से घर में दुर्भाग्य बढ़ता है और पैसों की कमी आती है। इससे बचने के लिए तिजोरी में चांदी का सिक्का रख दें ताकि पैसे ना होने पर भी तिजोरी पूरी तरह से खाली ना रहे। झाड़ू, पोछा व डस्टबिन खुले में नहीं रखना चाहिए। झाड़ू, पोछे या डस्टबिन को खुले में रखने से दोस्तों घर में आने वाली पॉजिटिव एनर्जी नष्ट होती है। साथ ही ये बात सफलता के रुकावट का कारण भी बन सकती है। याद रखें, झाड़ू को कभी भी रसोई घर में नहीं रखना चाहिए क्योंकि ये आय और अन्न दोनों के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। उपयोग न होने पर बाथरूम को बंद करके रखें और इस बात का भी विशेष रूप से ध्यान रखें कि बाथरूम हमेशा साफ हो। गंदा बाथरूम भी सफलता और कामों में रुकावट का कारण बन सकता है। जाला ना लगने दे। वैसे तो समय समय पर किचन में साफ सफाई करते ही रहना चाहिए क्योंकि वहाँ खाना बनता है। अगर गंदगी जमा होती रहेगी तो घर के सदस्य पूरी तरह बीमारियों की चपेट में आ सकते हैं।
इसलिए किचन में लगने वाले जालों का सफाया समय समय पर करते रहना चाहिए, वरना रसोई घर में बुरी शक्तियों का निवास हो सकता है। जाला लगना वैसे भी सुख समृद्धि में बाधा कारक माना जाता है, इसलिए अपने घर की सुख शांति के लिए मकड़ी के जाले को किचन से हमेशा दूर ही रखें। दोस्तों, खराब नल तुरंत ठीक करवाएँ। अगर रसोई घर में कोई नल लंबे समय से खराब पड़ा हो तो ये भी आपके दुखों का कारण हो सकता है। खराब नल को जितनी जल्दी हो सके ठीक करा लेना चाहिए, वरना आपको बिजनेस और नौकरी दोनों में नुकसान झेलना पड़ सकता है। साथ ही काफी पुरानी हो चुके जंगले को भी बदलवा लेना चाहिए। दोस्तों, वास्तु के अनुसार खराब नल के होने पर घर में तनाव की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। अगर जल से पानी टपकता रहता है तो ये घर में होने वाले अधिक से अधिक खर्च को दर्शाता है, यानी कि पैसा घर में इससे नहीं टिकता है और व्यर्थ के कामों में फिजूल खर्च हो जाता है। इसलिए आपको टपकते हुए नल को तुरंत ठीक करा लेना चाहिए और अगर नल भी पुराने हो चुके हैं, काफी पुराने हो चुके हैं, तो उन्हें भी बदलवा लेना चाहिए। दोस्तों, किचन की दिशा क्या है ये भी आपके घर के वास्तु पर बहुत बड़ा असर डालती है। वास्तु के अनुसार रसोई घर में हमेशा खिड़कियां खुली रहनी चाहिए, जिससे ताज़ी हवा आ सके। इससे वातावरण भी खुशनुमा रहता है। साथ ही खिड़की कुछ ऐसी दिशा में होनी चाहिए जिससे सूर्य की किरणें सीधी किचन पर पड़े। सूर्य की किरणों से आने वाली सकारात्मक ऊर्जा से किचन से जुड़े वास्तु दोष कमजोर पड़ जाते हैं। बुरी ऊर्जा का प्रभाव भी कम होता है। ईशान दिशा छोड़कर कहीं भी रसोई घर बना सकते हैं। कभी भी सीढ़ियां रसोई घर के ऊपर नहीं होनी चाहिए। साथ ही शौचालय भी रसोई घर से दूर बनाना चाहिए, वरना घर की महिलाएं परेशान रह सकती हैं। वर्तमान समय में वास्तु आधारित भवन संभव नहीं रह गए हैं। जहां फ्लैट कल्चर है वहां तो वास्तु अनुरूप मकान मिलना मुश्किल ही है। किसी वास्तु सलाहकार के कहने पर भवन की तोड़फोड़ और भी महंगा सौदा है। ऐसे में हमें फिर से अथर्ववेद की ओर लौटना होगा। इस वेद में ऐसे उपाय दिए गए हैं जो किसी अन्य उपाय से ज्यादा सटीक और प्रभावी है। अथर्ववेद में वास्तु के आधार पर भवन निर्माण के मानक तय किए गए हैं। सुंदर व अच्छा घर बनाना या उसमें रहना हर व्यक्ति की इच्छा होती है, लेकिन थोड़ा सा वास्तु दोष आपको काफी कष्ट दे सकता है। लेकिन वास्तु दोष निवारण के महंगे उपाय को अपनाने से पहले विघ्नहर्ता गजानन के आगे मस्तक जरूर टेक लें, क्योंकि आपके कई वास्तु दोषों का इलाज गणपति पूजा से ही हो जाता है।
वास्तु पुरुष की प्रार्थना पर ब्रह्मा जी ने वास्तुशास्त्र के नियमों की रचना की थी। ये मानव कल्याण के लिए बनाया गया था, इसलिए इनकी अनदेखी करने पर घर के सदस्यों को शारीरिक, मानसिक, आर्थिक हानि भी उठानी पड़ती है। वास्तु देवता की संतुष्टि के लिए भगवान गणेश को पूजना बेहतरीन लाभ देने वाला उपाय माना गया है। इनकी आराधना के बिना वास्तु देवता को संतुष्ट नहीं किया जा सकता। बिना तोड़फोड़ अगर वास्तु दोष को दूर करना चाहते हैं तो आप ये उपाय आजमाइए। वास्तु का दूसरा रूप ही फेंग शुई है, जो China, Japan, Singapore, Hong Kong, Malaysia होता हुआ अब पूरे विश्व में पॉपुलर हो रहा है। भवन निर्माण के दौरान सारा ध्यान सकारात्मक ऊर्जा का विखंडन रोकने पर लगाया जाता है। सही और निर्धारित दिशा में निर्धारित निर्माण के अलावा भवन की अंदरूनी सजावट का भी जीवन की खुशहाली में बड़ा महत्व है। भवन निर्माण में प्राकृतिक नियमों के तहत ही निर्माण की बात और लाभ हानि का हिसाब करना चाहिए। हमें भवन निर्माण कराते समय उसका डिज़ाइन आर्किटेक्ट पर ही नहीं छोड़ देना चाहिए, क्योंकि वो वास्तु सलाहकार या वास्तु विशेषज्ञ की तरह हर छोटी और महत्वपूर्ण बात का ध्यान नहीं रख पाते हैं। उनका पूरा ज़ोर भवन के स्पेस का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने पर रहता है। आपको समझना चाहिए कि एक वास्तु आधारित भवन ग्रह नक्षत्रों के शुभ अशुभ फल को ज़्यादा या कम प्रदान करने में सक्षम होता है। वास्तु दोष के कुछ और उपाय हमारे पूर्वजों ने सुझाए हैं। इन्हें नई पीढ़ी भूलती जा रही है। जैसे प्रातः भोजन पकाने पर पहली रोटी हमें गाय को खिलानी चाहिए और अंतिम रोटी कुत्ते के लिए निकालनी चाहिए। गृहिणी को किचन में भोजन नहीं करना चाहिए, इससे दरिद्रता आती है। लेकिन ऐसे जातक जो काल सर्प दोष से पीड़ित हैं, उन्हें रसोई में बैठकर भोजन करने से लाभ होता है। आटे के पात्र और पानी के पात्र को बार बार झूठे हाथों से नहीं छूना चाहिए। परिवार के मुखिया को सुबह स्वयं भोजन करने से पहले आटे की पाँच लोई बनाकर अपने सीधे हाथ की हथेली पर रखकर गाय को खिलानी चाहिए और हथेली पर जो गाय का लार आ जाए उसे सर पर पोंछ लेना चाहिए। गाय का न केवल मूत्र और दूध ही अमृत है, बल्कि उसकी लार भी पुण्य लाभ देने वाली है। ये प्रयोग गुरुवार से शुरू करना है और प्रतिदिन करना चाहिए। इसका कई गुना फल मिलता है और घर के अंदर अगर वास्तु दोष है तो उसका शमन काफी हद तक होता रहता है।
दोस्तों, घर की साफ़ सफ़ाई का भी पूरा ख्याल रखें, क्योंकि अगर घर में साफ़ सफ़ाई नहीं रखेंगे तो ये भी वास्तु दोष होता है, जिसके कारण घर परिवार के सदस्यों को परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। घर में हमने आपको बताया कि किचन से जाले समय समय पर साफ़ करते रहें, लेकिन घर में कहीं और पर भी जाले ना लगने दें, क्योंकि माना जाता है कि जिस घर में जाले लगते हैं, उस घर के परिवार के सदस्यों की किस्मत पर भी मानो जाले लग जाते हैं। उनके हर काम में बाधा आती है और असफलता झेलनी पड़ती है। इसलिए घर में जाले ना लगने दें। ये साइंटिफिक भी दोस्तों आपकी हेल्थ के लिए खराब है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। Good bye friends, take care, जय माता दी।